नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the knowledge buddy में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, Calcutta University के ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन स्टार्ट हो चुका है। इस वीडियो से पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने CBCS semester का ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन करके बताया था। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको 111 सिस्टम के पार्ट 3 का ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन करके बताऊंगा। बहुत से स्टूडेंट को 111 सिस्टम के पार्ट 3 का ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन करने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने सोचा इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाकर सबकी हेल्प की जाए। यदि आप 111 सिस्टम के पार्ट 3 का ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी सही सही मिल सके। तो आइए बिल्कुल भी देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, 111 सिस्टम पार्ट 3 का ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन करने के लिए आपको सबसे पहले Calcutta University के ऑफिशियल वेबसाइट cuexam.net पे आ जाना होगा। इस वेबसाइट के जरिए ही आप लोग अपना फॉर्म सबमिशन कर पाएंगे। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको सबसे नीचे आना होगा। लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, portal for college student BA BSc BCom। ये जो नीचे से सेकंड ऑप्शन दिखा रहा है इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने फिर से एक नया ऑप्शन खुल के आ जाएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आप लोग फिर से एक नया वेबसाइट पे आ जाइएगा। तो यहाँ देखिए मैं फिर से एक नया वेबसाइट पे आ गया हूँ। अब आपको क्या करना है, ऊपर जो ये 3 डॉट दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा डेस्कटॉप साइट, तो इस पर क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देने के बाद आपका जो ब्राउज़र है वो डेस्कटॉप की तरह वर्क करेगा। तो यहाँ पे देखिए फिर से दो ऑप्शन खुल के आ गए हैं, एक लिखा हुआ है CBCS और दूसरा लिखा हुआ है 1+1+1। यदि आप पार्ट 3 का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आप लोग दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करिए। यदि आप CBCS का कर रहे हैं तो पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए। मैं अभी पार्ट 3 का फॉर्म सबमिट करूंगा तो मैं दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूं। दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेने के बाद आपके सामने फिर से दो ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ देखिए एक लिखा हुआ है BA BSc और दूसरा ऑप्शन है BCom। तो मैं अभी BCom का फॉर्म फिलअप करके बताता हूँ। तो मैं BCom पे क्लिक करता हूँ। BCom पे क्लिक कर देने के बाद फिर से देखिए इतना सारा ऑप्शन खुल के आ गया है। तो आपको क्या करना है, जिस पार्ट के लिए आपको फॉर्म फिलअप करना है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। मैं अभी पार्ट 3 का फिलअप कर रहा हूं तो मैं पार्ट 3 को सिलेक्ट कर लेता हूं। पार्ट 3 को सिलेक्ट कर लेने के बाद फिर से 4 ऑप्शन खुल के आ गए हैं। तो आपको क्या करना है, फॉर्म सबमिशन जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है।
क्लिक कर देने के बाद देखिए यहाँ पे फिर से एक नया ऑप्शन खुल के आ गया है। तो देखिए यहाँ बोला है select registration number type new old। आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं अभी न्यू के लिए अप्लाई कर रहा हूं तो मैं न्यू को सेलेक्ट रहने दूंगा। अब देखिए यहाँ पे बोला है रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर उसको यहाँ पे एंटर करना है। मैं रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी करके रखा हूँ तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कंटिन्यू, बैक, रीसेट। आपको क्या करना है, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए स्टूडेंट का जितना भी इंफॉर्मेशन है वो आ चुका है। दोस्तों मैं यहाँ पे स्टूडेंट का इन्फॉर्मेशन को थोड़ा हाइड किया हूँ ताकि स्टूडेंट का जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक ना हो। आप लोग इसी प्रोसेस को फॉलो करते जाइए जैसा मैं बताते जा रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों नीचे में एकदम आ जाइएगा। नीचे में आने के बाद आपको एक बटन दिखाई दे रहा होगा सबमिट का, तो आपको क्या करना है, इस सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों याद रखिएगा आपको अपना जितना भी इन्फॉर्मेशन है वो अच्छे से फिलअप कर लेना है और अच्छे से पढ़ लेना है। अच्छे से पढ़ लेने के बाद ही आप लोग सबमिट के बटन पे क्लिक करिएगा। तो मैं यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मैंने सारा इन्फॉर्मेशन फिलअप कर लिया है। तो अब मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैं अब यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करके बताता हूँ। तो यहाँ देखिए सबमिट के बटन पे क्लिक कर देने के बाद मेरे सामने प्रिंट और कैंसिल का ऑप्शन आ चुका है। तो आपको क्या करना है, इस प्रिंट वाले बटन पे क्लिक करके अपना जो PDF है वो डाउनलोड कर लेना है। तो मैं यहाँ पे प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके फाइल में एक PDF download होके आ जाएगा। तो थोड़ी देर वेट करते हैं। तो यहाँ देखिए जो PDF है वो डाउनलोड होके आ चुका है। दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रहा है, देखिए यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं आ रहा है। तो इसका जो प्रॉब्लम है, मैंने कॉलेज से कांटेक्ट किया था, कॉलेज वालों ने बोला ये प्रॉब्लम अभी इसलिए आ रहा है क्योंकि अभी अभी ये फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुआ है, इसलिए ये प्रॉब्लम आ रहा है, कॉलेज वालों ने मुझे कहा। तो मैंने भी आपको यही बताने के लिए ये वीडियो बनाया है। आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करिए, अभी ये फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुआ है, 3-4 दिन रुक कर आप लोग फिर से प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करिए, उसके बाद आपका फ़ोटो और सिग्नेचर आ जाएगा। ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, ज़्यादा हड़बड़ी मत कीजिए, आराम से फिलअप करिए। ये अभी बहुत टाइम है, कुछ देर वेट करिए तभी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगा। तो ये एक छोटा सा प्रॉब्लम था जो सबको हो रहा था, जिसको मैंने सॉल्व करने की पूरी कोशिश की है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में जितने भी डाउट थे वे सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। यदि अभी भी आपको कुछ प्रॉब्लम आ रहा है फॉर्म फिलअप करने में तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो के बारे में पता चल सके। दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा, यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे YouTube channel the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं मेरे चैनल के एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you दोस्तों।